सभी दर्शकों को जय सिया राम आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि करवा चौथ का वरत कब है और जो स्त्री पहली बार इस वरत को कर रही है वो किस बात का ध्यान दे प्रत्येक वर्ष सुहागिन महिलाओं के द्वारा कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथी को करवा चौथ का वरत किया जाता है पंचांग के अनुसार इस बार करवा चौथ का वरत 20 अक्टूबर को किया जाएगा चलिए इस लेक में जानते हैं कि करवा चौथ वरत से जुड़ी महत्वपूर्ण बातों के बारे में सनातन धर्म में करवा चौथ के पर्व का विशेश महत्व हैं ये त्योहार पती-पत्नी के प्रेम का प्रतीक माना जाता है इस खास अवसर पर सुहागिन महिलाओं पती की लंबी आयू के लिए वरत करती हैं मान्यता है कि वरत करने से महिलाओं को सदैव सुहागिन होने का आशीरवात प्राप्त होता है और वैवाहिक जीवन में खुशियों का आगमन होता है ये वरत सूर्योदय के साथ प्रारंभ होता है और चंद्रोदय के साथ समाप्त होता है सनातन शास्त्रों में करवा चौथ वरत के नियम के बारे में बताया गया है मान्यता है कि नियम का पालन न करने से महिलाएं अखंड सौभाग्य की प्राप्ती से बंचित रहती है साथ ही जीवन दामपत्य जीवन में कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ी ड़ेचता है ऐसे में आईए जानते हैं करवा चौथ वरत के दौरान किन नियमों का पालन करना चाहिए करवा चौथ के दिन सुहागिन महिलाएं लाल वस्त्र धारण करें क्योंकि लाल रंग के वस्त्र को सुहाग की निशानी मानी जाती है सुहागिन महिलाओं को 16 श्रंगार करने के बाद पूजा अर्चना करनी चाहिए चंद्रदर्शन करने के बाद ही महिलाओं को व्रत का पारण करना चाहिए व्रत के दौरान किसी का अपमान न करें इसके अलावा व्रत में अनजल का सेवन नहीं करना चाहिए इस विधी से करें व्रत का पारण करवा चौथ व्रत का पारण चंद्रदर्शन और अर्ग देने के बाद किया जाता है इसी वजह से इस दिन महिलाओं को चांद निकलने का बेसबरी से इंतजार रहता है यह व्रत सूर्योदय से लेकर चंद्रोदय तक निर्जला किया जाता है चांद निकलने पर पूजा अर्चना करें और दीपक जला कर छलनी में से चंद्रदर्शन कर पती को देखें इसके बाद चंद्रमा को अर्गे देने के बाद पती के हाथों से जल ग्रहन कर व्रत खोलें। सनातन धर्म में उदया तिथी का विशेश महत्व है।